हेलो गाइस, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बहुत बहुत हमारे यूट्यूब चैनल यशपाल एटीपी में। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज की वीडियो में गाइस मैं आपके लिए बता देता हूं कि क्या होने वाला है। आज की वीडियो में होने वाली है अंग्रेजी पढ़ने की प्रैक्टिस, यानी जिस जिसको अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है उनके लिए ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। जो बच्चे गाँव में रहते हैं या जो बच्चे कहीं पर भी रहते हैं पर वो इंग्लिश पढ़ने में वीक होते हैं, तो उनके लिए ऐसे शब्द लेकर आया हूँ। चलिए शुरू करते हैं। सी आर ओ डब्ल्यू क्या होता है, इसे हम क्रो पढ़ते हैं। इसका सीधा सीधा सेंस निकलता है कि जब भी कोई से वर्डों में पीछे ओ डब्ल्यू होता है उसे हम क्या पढ़ना है, ओ, ओ सिर्फ ओ, ठीक है। Sir T H R O W क्या होगा, throw. P I L O W pillow. S L O W क्या होगा, slow. K N O W no. N A double R O W क्या होगा, नैरो। तो ऐसे शब्द मैंने छांटे हैं। H A double R O W harrow. S O W sow. S H O W sow, ये भी सो होता है और ये भी सो होता है। बी ओ डब्ल्यू बो, इसे बॉब नहीं पढ़ना है, इसे येलो नहीं पढ़ना है। Y E double L O W yellow. Elbow. Sorrow, S O double R O W sorrow. G R O W grow. G L O W glow. R O W row. S N O W snow. तो इस तरीके से आपको अंग्रेजी पढ़ना सीखनी है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पढ़ते हैं। दूसरा नियम भी इसी तरीके से होने वाला है। देखो, अगर पीछे शब्दों में ओ डब्ल्यू हो तो ये ऐसे शब्द छांट कर लिखे हैं कि वहाँ पर आपको उसे आउ पढ़ना है, ठीक है। जैसे कि सी ओ डब्ल्यू तो क्या होगा ये काऊ। एच ओ डब्ल्यू क्या होगा ये how. N O W now. V O नहीं W O W wow. T O W N क्या होगा town. C R O W N crown. G O W N gown. R O D Y क्या हुआ rowdy. V R O W N. इस तरीके से मैंने ये शब्द छांटे हैं आपके लिए, ठीक है। और अगला देख लेते हैं नेक्स्ट। अगर कुछ शब्दों में पीछे ई आर आता है, यानी ई ए आर आता है, तो उसे हमें क्या पढ़ना है, ईयर। जैसे कि D E A R dear, R E A R rear, P E A R pear, N E A R near, T E A R tear, V E A R wear, G E A R gear, H E A R hear, F E A R fear, W E A R wear, Y E A R year. तो इस तरीके से आप अंग्रेजी पढ़ना सीख सकते हैं। चलिए और नेक्स्ट रूल देख लेते हैं।
अगला है देखो रूल कि जब भी डबल ओ आता है, देखो कुछ में तो छोटे ऊ की मात्रा उच्चारण होती है, कुछ में बड़े ऊ की मात्रा उच्चारण होती है, ठीक है। तो अभी मैंने सिर्फ बड़े ऊ की मात्रा उच्चारण होती है वो शब्द यहाँ पर छांट कर लिए हैं। देखो सून, नून, रूप, और ये B double O T boot, suit, root, tool, लूट, टून, बून। छोटे ऊ की मात्रा के भी शब्द होते हैं, ठीक है, छोटा ऊ की मात्रा के भी, जैसे कि book, look, T double O K, क्या हो जाता है, टुक। तो इस प्रकार से बहुत सारे वर्ड होते हैं, वो भी मैं आगे अगले आने वाले वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। चलिए आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, अगली वीडियो में मिलते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।